नमस्का इन खबर में आपका स्वागत है मैं विद्धेशंगर्तिवारी हूँ मोधी सरकार ने अभी COVID-19 के दौर में ही ये घुस्डा की थी One Nation, One रासनकार और उसको इंप्लिमेंट करने के दिशा में काफी काम भी हो चुका है इसी तरीके से मोधी सरकार चाहती है One Nation, One Election लेकिन बहुत सारी राजी सरकारों ने इसका बिरोध किया पुलिटकल पार्टी इनने बिरोध किया तो ठंडे बस्ते में चला गया लेकिन आपने कभी ध्यान से सोचा है कि जब धी विधान सभाई या लोग सभाई का चुनाव आता है तो हम लोग वोटर लिश्ट में अपना नाम भोडते हैं और जब अस्थानी निका है नगरपालिका, नगर निगाम, जिला पंचायत, पंचायत का चुनाव आता है तो वोटर लिश्ट अलग होती है यानि कि साल भर यही आदमी के काम रह गया है कभी आधार बनवाए कभी वोटर लिश्ट में नाम जड़वाए कभी देखे की कटा तो नहीं है इस तरीके की दिकत आती है कि नगर निगाम वाले चुनाव में वोटर लिश्ट में तो हमारा नाम था बिधान सभावाले में नहीं आए या लोग सभावाले चुनाव में था बिधान सभावाले में नहीं या फिर बिधान सभावाला में तो उसमें नहीं है यह दिकत आती है अब मोधी सरकार ने और बीजेपी ने बलगी कए अपने घोश्टा पत्र में कहा था कि एक ही वोटर लिश्ट होना हैं पीके मिस्तिरा उन्होंने एक मिटिंग ली जिसमें कैबिनेट सेक्रेटरी राजियू गाबा भी थे पंचायल सचियू सुनिल कुमार भी थे और चुनाव आयो के प्रतनेधी भी थे और इस पर मन्थन हुआ कि इसको कैसे लागू किया जाए दो लागू करने के तरीके हैं भारती संविधान कानुछे 243-K एंड जेड ए ये डिल करता है राज्ये निर्वाचन आयो के बारे में बात करता है कि जो राज्ये का आयो होगा वो देखेगा आस्थानी निकाय चुनाव और वोटर लिष्ट का काम और जो आर्टिकल 3-2-4 है वो बात करता है लोग बृटर लिष्ट काम कर रहा होता है और जब अस्थानी में चर्चा होई राजे त्यार हो जाये हुए कि हम जो है लोग सभा और विधान सभा के लिए जो वोटर लिस्ट बनेगी भारत निरवाचन आयोग के नित्रितों में यदेखरेक में उसी को माल लेंगे अस्थानी निकाय चुनाव में भी लेकिन इसमें डर और आसंका इस बात की है कि जब सेंटर में दुसरे की सरकार रह जो कि राज जी के निरवाचन आयोग और इसकी बात करता है लिष्ट की बात कर रहा है उसमें संसोधन कर दे केंद्र तो दोनों तरीके से बात बन जाएगी तो पीके मिस्रा ने ये कहा कि आईसा है केमिनेट से ग्रेटिस से कि आप राज्यों से बात किजिए और राज संसा की गई थी कि एक ही वोटर लिष्ट होता जादे अच्छा है लेकिन ऐसे मामलों में होता क्या है कि किंद्र सरकार पहल भी करें और राज नम माने तो ये होता है कि फिर हम क्या करें समिधान संसोधन कीजिए तो अब इस तीसा में मोधी सरकार ने आगे कदम पढ़ाया है और यदि इसको लागू कर ले जाते हैं चाहे राजियों को राजी करके या समिधान संसोधन करके तो ये बहुत बड़ी महरवानी होगी कि आम आदमी एक ही वोटर लिष्ट में नाम कटवाएगा या जुडवाएगा उसे ये नहीं देखना पड़ेगा कि या स्थानी निकाय का चुनाओ हो रहा या विधान सभा का चुनाओ हो रहा या लोग सभा का चुनाओ रहा है तो मुक्ति मिल जाएगी इस जहन जट से देखते हैं क्या नतीजा आता है वो एक ग्रूप फॉर्म किया गया है कि राजियों से बात करके आप 15 दिन के अंदर बताईए तो को इंतजार कर लेते हैं जैसे ही कोई इसमें और अपडेट मिलेगा आपको हम बताएंगे देखते रही है हमारा अडिजितल चैनल इन खबर थैंक यू इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूब